गाइज आज के video में हम देखेंगे एक अलग सा टॉपिक है, एक अलग से सिस्टमेटिक टॉप टॉपिक है, बहुत ही एडवांस वाला सिस्टम है जो आज मार्केट में बहुत सारे लोग सीखना चाहते हैं। बहुत सारे लोग अनअवेयर है इस प्लेटफॉर्म के बारे में और it's a globally world wide आज बहुत सारे लोग इस सिस्टम को सीखना भी चाहते हैं। कुछ नेगेटिविटी भी है, वाई बिकॉज ऑफ लोगों को इस सिस्टम के बारे में पता नहीं। तो इसलिए आज ये मैं वीडियो गाइज यहाँ पे बता रहा हूँ कि इस प्लेटफॉर्म के बारे में एक बेसिक सा एक स्टार्टअप हम यहाँ पे कर सकते हैं। थोड़ा सा बेसिक्स आपको समझ में आए, ये सिस्टम का बहुत बड़ा भंडार है, जितना सीखना चाहोगे उतना कम ही है। सो let's start. यहाँ पे हम सीखते हैं। थोड़ा मैं स्क्रीन यहाँ पे छोटी कर लेता हूँ तो आपको वेबसाइट यहाँ पे दिख जाएगी कि क्या है। गाइज आज के टॉपिक में हम देखेंगे what is the crypto currency. Okay, what is the crypto currency, crypto currency क्या है, okay, what is the bitcoin, bitcoin क्या है। ओके, बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में सिर्फ सुना रहता है, Bitcoin Bitcoin crypto currency. बहुत सारे लोगों के माइंड में नेगेटिविटी भी बहुत रहती है। सो आज थोड़ा फार इससे आपको थोड़ा सा राहत मिलेगी, थोड़ा पॉजिटिव भी हो जाएगा, हो जाओगे आप। एक कुछ समय में हम यहाँ पे पूरा यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। सो let's start. Bitcoin क्या है? सो गाइज आज हम जो हम हमारी करेंसी है रुपए में, जो हम करेंसी यूज़ करते उसमें नोट्स है जो कागजी नोट है और बाद में कुछ रहते वो कॉइन्स रहते, उसको हम कॉइन बोलते, डॉलर्स बोलते, एक रुपये, टू रुपीज़, फाइव रुपीज़ के ये डॉलर्स रहते, कॉइन्स रहते। तो वो कॉइन्स और ये कॉइन्स, वो कॉइन्स हम जेब में लेके घूम सकते हैं जो हमारे कॉइन है, बट Bitcoin गाइज जेब में लेके आप घूम नहीं सकते बिकॉज ये एक डिसेंट्रलाइज वर्चुअल करेंसी है। ये एक डिसेंट्रलाइज, ये सिर्फ आपको नेट के ऊपर ही दिख सकती है। ओके, और इस करेंसी को आप किसी के हाथ में नहीं दे सकते, ये सिर्फ वर्चुअल करेंसी है, डिसेंट्रलाइज बस। बट इस डिसेंट्रलाइज करेंसी का यूज़ इतना फास्ट और इतना वास्ट है कि आप सोच नहीं सकते, इतनी इसकी कैपेबिलिटी है। सो गाइज इसी के बारे में हम बात करेंगे कि क्या है Bitcoin. सो यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर Bitcoin का जो विकीपीडिया का पेज है, यहाँ पे एक बेसिक सी इसकी जानकारी दी गई है। थोड़ा सा मैं आपको एक बेसिक में यहाँ पे बता दूँ। Bitcoin is a decentralized digital currency that can be transferred on peer-to-peer. Okay, Bitcoin transaction are verified network nodes through cryptocurrency. Okay, so ये जो सारा सिस्टम है क्या है, यहाँ पे पूरा इन्होंने बेसिक्स में दिया है कि Bitcoin जो है डिसेंट्रलाइज करेंसी है। इसको मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको हिंदी में इसका ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ। ओके, Bitcoin एक विकेंद्रित डिसेंट्रलाइज मुद्रा है जिसे peer to peer Bitcoin network पर स्थानांतरित किया जा सकता है। Bitcoin की लेन देन को क्रिप्टोग्राफी के माध्यम से नेटवर्क नोड्स द्वारा सत्यापित किया जाता है और एक सार्वजनिक वितरित खाता बही दर्ज की जाती है, ब्लॉकचेन कहा जाता है। मीन्स गाइस Bitcoin का ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये एक ब्लॉकचेन के ऊपर रजिस्टर्ड है। इस ब्लॉकचेन के ऊपर काम कैसे किया है, किसने किया, कहाँ पे है, वो सब कुछ इंटरनेट के ऊपर वो रजिस्टर्ड है। रजिस्टर्ड किया Bitcoin किसने लाया, जिनका नाम है, उनका नाम है Satoshi Nakamoto. Okay, Satoshi Nakamoto इन्होंने Bitcoin के ऊपर का वर्क किया, उस Bitcoin को डिसेंट्रलाइज कॉन्ट्रैक्ट में रजिस्टर्ड किया अपने इंटरनेट के ऊपर। 2010 तक Satoshi Nakamoto अपने काम में पूरी तरह से सक्रिय थे। थोड़ा इनके साथ इनके बारे में कुछ हम जान लेते कि what is Satoshi Nakamoto का जन्म जन्म जो हुआ था 5 अप्रैल 1975 में इनका जन्म हुआ था। नेशनैलिटी थी, जापानीज पर्सन था। Satoshi Nakamoto ने California State Polytechnic University Pomona वो स्टडी कर रहे थे। नोन फॉर एक्चुअली वो किस लिए जाना जाते तो investing Bitcoin, implementing the first blockchain, first blockchain बनाने में इनका नाम जाना जाता है Satoshi Nakamoto का। साइंटिफिक करियर के बारे में बात करते हैं तो डिजिटल करेंसी, कंप्यूटर साइंस में इनकी Crypto currency के ऊपर स्टडी चल रही थी। सो गाइज ये है Satoshi Nakamoto, इनके बारे में बातें। गाइज Bitcoin को कैसे यूज़ किया जाएगा, Bitcoin को कैसे यूज़ कर किया जाता है और कितने फास्ट में ये करेंसी आप किसी दूसरे को एक्सचेंज कर सकते हो। बहुत सारी इसमें की बातें जो है Crypto currency के बारे में आने वाले समय में हम इसमें बात करेंगे। तो आज के लिए हम सिर्फ Satoshi Nakamoto जो कि Bitcoin का बेसिक के बारे में हमने इसमें यहाँ पे बात की। आने वाले video में हम बहुत कुछ बातें करेंगे एडवांस। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.